Hello friends, study classes के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ेंगे लुब्रिकेंट क्या होता है, लुब्रिकेंट के क्या क्या Function होते हैं और यह कितने प्रकार का होता है। तो यह टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आप सभी लोग सुनते होंगे कि लुब्रिकेंट का यूज यहाँ पर किया जाए तो इस पार्ट्स की लाइफ बढ़ जाएगी। तो इसलिए लुब्रिकेंट का जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि लुब्रिकेंट क्या होता है। तो सर सबसे पहले हमारा क्वेश्चन होगा, वो होगा what is lubricant. What is lubricant, ये हमारा पहला क्वेश्चन होगा। तो लुब्रिकेंट को हम आप लोगों को बताएँ, लुब्रिकेंट एक ऐसा केमिकल मटेरियल होता है, यानी लुब्रिकेंट जो स्नेहक है, एक ऐसा रासायनिक पदार्थ होता है जो किन्हीं भी दो पार्ट्स के बीच, वो दो पार्ट्स बियरिंग और हब हो सकते हैं, यानी कोई भी पार्ट्स हो, दो पार्ट्स या तीन पार्ट्स हो, उनके बीच जो होता है वह हीट को कम करता है, मूविंग यानी जो उनमें मोशन हो रही है उस मोशन को स्मूथली करने के लिए हेल्प करता है, कूलिंग करने का कार्य करता है और क्लीनिंग करने के भी कार्य करते हैं। जो उन दो पार्ट्स के बीच आवाज आ सकते हैं उस आवाज को रिड्यूस करने का कार्य करता है। तो आप लोग समझे कि लुब्रिकेंट क्या होता है। लुब्रिकेंट एक ऐसा केमिकल मटेरियल होता है, एक ऐसा रासायनिक पदार्थ होता है जो किन्हीं भी दो पार्ट्स जो आपस में मोशन कर रहे हों, रेसिप्रोकेटिंग हो सकता है या रोटरी मोशन, यानी किसी भी प्रकार का मोशन कर रहे हों, उनके बीच हीट को रिड्यूस करने के लिए, कूलिंग करने के लिए, नॉइज को रिड्यूस करने के लिए काम करता है, जो लुब्रिकेंट का कार्य होता है। और भी इसे यदि हम Function की बात करें, अभी तो हम इसे डिफाइन किए हैं what is lubricant, यानी स्नेहक क्या होते हैं। अब यदि हम इसके Function की बात करें तो Function जो हमारा होगा, लिख लेते हैं, दूसरा क्वेश्चन जो हमारा होगा function of lubricant, function of lubricant. तो इसके जो हमारा पहला Function होता है वह होता है कि रिड्यूस फ्रिक्शन, यानी दो पार्ट्स या तीन पार्ट्स के बीच जब रोटरी मोशन या रेसिप्रोकेटिंग मोशन, यानी किसी भी प्रकार के यदि मोशन हो रहा है तो उसके बीच जो क्या करेगा, यह लुब्रिकेशन का कार्य करेगा। क्या कर, कार्य करेगा, तो लुब्रिकेशन का काम करेगा, लुब्रिकेट करेगा। और जब यह लुब्रिकेट करेगा तो यह क्या करेगा, फ्रिक्शन को रिड्यूस करेगा, रिड्यूस फ्रिक्शन।
यह हमारा पहला कार्य होता है लुब्रिकेंट का। दूसरा कार्य जो हुआ वह है कूलिंग करने का भी कार्य करता है। अब कूलिंग ये कैसे करेगा? तो कूलिंग करने का जो इसका तरीका है वह हीट को ट्रांसफर करेगा। हीट को ट्रांसफर करके यानी लुब्रिकेंट अब जो भी पार्ट्स मूव करेंगे उनके बीच जो हीट प्रोड्यूस होगा उस हीट को लुब्रिकेंट को ट्रांसफर करके यह क्या करेगा, उन दो पार्ट्स के बीच हीट ट्रांसफर करके कूलिंग का कार्य करेगा, हीट ट्रांसफर करेगा। तीसरा जो कार्य होता है लुब्रिकेंट का वो है क्लीनिंग का भी कार्य करने का यह कार्य करता है, यानी क्लीनिंग भी ये करेगा। और क्लीनिंग करे कैसे करेगा तो डिटर्जेंसी, यानी जो भी उनके बीच हल्के हल्के रस्ट होंगे उस रस्ट को यह दूर करने का कार्य करेगा। इसके थ्रू इसका क्लीनिंग का कार्य हो जाएगा, डिटर्जेंसी का कार्य ये करेगा। नेक्स्ट है चौथा इसका Function होगा नॉइज पॉल्यूशन को रिड्यूस करेगा। नॉइज पॉल्यूशन को क्या करेगा, यह रिड्यूस करेगा। और नेक्स्ट है सीलिंग का भी कार्य करता है, यानी दो पार्ट्स जब मूव करते हैं तो उनके बीच को लीकेज के रोकने का कार्य लुब्रिकेंट का होता है। जैसे आप लोग पंप सेट में देखते हैं, जो पंप सेट होता है उसमें जेंडूरी भरा जाता है, जिससे क्या होता है पंप के लीकेज को वह रोकता है, यानी प्रिवेंट लीकेज। और नेक्स्ट इसका जो वर्क है वो है प्रोटेक्शन, यानी जब यह ये सारे प्रक्रिया करेगा, लुब्रिकेट करने का कार्य करेगा, कूलिंग करेगा, क्लीनिंग करेगा, यानी जो भी प्रक्रिया ये करेगा तो यदि यह प्रक्रिया हो रही है तो उससे पार्ट्स की प्रोडक्शन लाइफ बढ़ जाएगी। क्या होगी, पार्ट्स का लाइफ बढ़ जाएगा, तो इसे हम बोलेंगे पार्ट्स का प्रोटेक्शन करेगा ये। इस तरह से ये लुब्रिकेंट का Function था, प्रिवेंट वियर। इस तरह से लुब्रिकेंट का एक Function था। अब हम आगे जो पढ़ेंगे वो होगा टाइप ऑफ लुब्रिकेंट, यानी लुब्रिकेंट कितने प्रकार के होते हैं। तीसरा हमारा क्वेश्चन बनेगा types of lubricant. Types of lubricant, lubricant कितने प्रकार के होते हैं। अब यदि हम इसे डिस्कस करें तो जो सबसे पहला टाइप हमारा लुब्रिकेंट होता है वह हो गया सॉलिड टाइप। क्या हो गया, सॉलिड। अब सॉलिड में कौन से लुब्रिकेंट आएँगे, तो इसमें जो हमारा आता है वो आता है ग्रेफाइट। जो ग्रेफाइट लुब्रिकेंट का काम करता है यह सॉलिड लुब्रिकेंट की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट हमारा आएगा दूसरा जो टाइप होगा वो होगा सेमी सॉलिड हो सकता है, सेमी सॉलिड।
अब सेमी सॉलिड की कैटेगरी में कौन से लुब्रिकेंट आते हैं, तो आप लोग देखते हैं ज्यादातर यूज किए जाते हैं ग्रीस जो होगा वह सेमी सॉलिड की कैटेगरी में आता है, लुब्रिकेंट की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट हमारा जो है होता है लिक्विड। लिक्विड टाइप जो हमारी लुब्रिकेंट होते हैं वह कौन से होते हैं, तो होता है ऐसे लुब्रिकेंट होते हैं जो लिक्विड टाइप होते हैं, जैसे मोबिल ऑयल हो गया, जिसे हम क्या बोलते हैं, इंजन ऑयल बोलते हैं। ये भी लुब्रिकेंट करने का कार्य करता है। जैसे इंजन ऑयल, इंजन ऑयल मैंने यूज किया जाता है मोबिल ऑयल, मोबिल ऑयल होता है। नेक्स्ट होता है हमारा गैसेस। गैसेस के फॉर्म में भी लुब्रिकेंट होते हैं। ये कौन से होते हैं, जैसे एटोमाइज्ड गैस जो होती हैं, जो एटोमाइज्ड गैस होती हैं वह इनके कैटेगरी में आती हैं। तो ये हमारे टाइप्स ऑफ लुब्रिकेंट हो गए। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे इसके लुब्रिकेंट के क्या-क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए, यानी कोई भी लुब्रिकेंट है तो उसके अंदर क्या-क्या गुण होने चाहिए एक अच्छे लुब्रिकेंट के अंदर। तो चौथा हमारा क्वेश्चन बनेगा property of lubricant. Property of lubricant, lubricant के कौन-कौन से प्रॉपर्टी होने चाहिए, यानी एक अच्छा लुब्रिकेंट किसे हम बोलेंगे, तो इसका जो प्रॉपर्टी होना चाहिए, पहली बात तो काइनेमेटिक विस्कोसिटी इसकी जो होनी चाहिए वह हाई होनी चाहिए, काइनेमेटिक विस्कोसिटी हाई होनी चाहिए, काइनेमेटिक विस्कोसिटी इसकी ज़्यादा होना चाहिए, काइनेमेटिक विस्कोसिटी। विस्कोसिटी इंडेक्स को फॉलो करनी चाहिए, विस्कोसिटी इंडेक्स यह फॉलो करनी चाहिए। नेक्स्ट है इसका प्योर पॉइंट जो हो, प्योर पॉइंट क्या होनी चाहिए, लो होनी चाहिए। And flash point, flash point ये जो होनी चाहिए ये मैक्सिमम होनी चाहिए। एंड टोटल बेस नंबर, जिसे टीबीएन बोलते हैं, टोटल बेस नंबर को फॉलो करनी चाहिए, टोटल बेस नंबर को ये फॉलो करनी चाहिए।
Property of lubricant को आगे वाले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि property ऑफ लुब्रिकेंट यानी kinematic viscosity, viscosity index, pour point और फ्लैश पॉइंट, इसे डिस्कस करेंगे। ये भी एक अपने आप में टॉपिक है जिसे आपको आगे आने वाले वीडियो में हम बताएंगे। यहाँ तक का टॉपिक आप लोगों को कैसे लगा आप इसे ज़रूर बताएं। यदि अच्छा लगा हो तो अपन दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करिएगा। और इसी तरह वीडियो देखने के लिए यदि आप लोग अभी तक स्टडी क्लासेस के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना, बस इतना ही। मिलते हैं फिर से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।